अपनी तरह का या पहला मामला होगा जब राज सरकार के द्वारादों किसानों का धान समर्थन मुल्ग का आज खरीदी है आई कोट के निर्देश पर कलेक्टर जांगी चापन याज़िका करता किसानों का धान समर्थन मुल्ग पर खरीदी करने के लिए जिला सहकारी केंद्र बैंक के मुख्य कारपाला नदिकारी और जिला वपड़ा नदिकारी को निर्देश ज़ारी की हैं दोनों किसानों का धान खरीदने के लिए टोकोन जारी कर दी गए हैं आज 668 क्विंटल धान की खरीदी कर लिगई है आपको पताते कि जोंगी चामपर जुले के डबरा तैसल के अंदरगत ग्राम भेडी कोना में सदानन पटेल और हरिशंकर पटेल की सायों के खाते में खरीदी से वंची दोनों किसानों ने अपने वकील एच एस पटेल के जरिए हाई कोट में बश दोज़ार बीच में याच्विका दायर की थी दो 27 जनवरी 2021 को हाई कोट ने निर्देशित किया कि जिस किसान का जित्ता हिस्सा होता है उसे उत्ता ही धान ओ पैसा दिया और तैसेदार बाबू लाल कुरे को पक्षकार बना कर मन याची का पेश की थी इस पर सुनवाई करते में हाई कोट ने दोनों प्रतिवादियों के खिलाफ अवमानन नोटिस जारी किया था इसके बाद भी खडीदी नहीं हो सकी थी इसमें मोखिय सचेव, खादिय सचेव सीओ, जिला सहिकारी बैंक, कलेक्टरेट जांजगीर, नोडल ओफिसल जांजगीर और एसडियों डबरा को पक्षकार बनाए गया, मामले में जस्टिस आर एसीए सामान्त ने बिते नो माज को सुनवाई करते हुए, सभी पक्षकारों को नोटिस जारी कर याज़िका करता के धान की खरीदी सुनिशित करने के दिशा निर्देश दिये थे, जानके सकती से डोलकुमार निशात की रिपोर्ट प्रानन्द पटेल ग्राम भेडी कोना के रहने वाला हूं, यह तसिलदार के गलत आडर के खातीर हमार धान खरीदी नहीं हो पाई प्रानाम चात्रपाल सिया मैत्री है, मैं सेवा सागरी समिती मार्डित पुटिडी पंजन करमंग 1866 में संतर रही की पदर पदास्त हूं माननिया पुछ नियाला के आदेश के अनुसार आज दो किसक गुरी संगर पटेल या महरी संगर पटेल का 665.80 कुंडल धान का खरीदी भाग के आदेश के अनुसार किया जा रहा है